brijbhushan sharan singh मामले में देश की पहली महिला पहलवान sonika kaliraman का विस्फोटक बयान आया है। उन्होंने जिस तरह से brijbhushan का समर्थन किया है, शायद जंतर मंतर पे बैठे पहलवानों का खून उबाल दे। sonika kaliraman ने क्या कुछ कहा वो बताएं, उससे पहले उनके बारे में जान लेते हैं। मैट रेसलिंग की बात करें तो sonika kaliraman को भारत की पहली महिला पहलवान माना जाता है। सोनिका के पिता मास्टर चंदगी राम ने पहली बार लड़कियों के लिए दिल्ली में अखाड़ा शुरू किया था। खुद भी काफी मशहूर पहलवान थे। उन्हें अर्जुन अवार्ड और पद्मश्री मिल चुका है। सोनिका की ट्रेनिंग उसी अखाड़े में हुई थी। खैर, आपको याद दिला देते हैं कि पूरा मामला क्या था। ओलंपियन रेसलर साक्षी मलिक और विनेश फोगाट दिल्ली के जंतर मंतर पर छब्बीस दिन से प्रोटेस्ट कर रहे हैं। मामला सेक्सुअल हैरेसमेंट से जुड़ा हुआ है। पॉक्सो एक्ट के तहत एफ I R दर्ज है, लेकिन आरोपी बी जे पी नेता और W F I president Brijbhushan Sharan Singh की अब तक गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। आपको बता दें, इसमें लोग दो धड़ों में बट गए हैं। एक नेता जी के साथ हैं तो एक पहलवानों के साथ हैं। अब चलिए आपको बताते हैं कि भारत की पहली महिला पहलवान ने धरना पर बैठे पहलवानों पर क्या कहा, उनसे क्या सवाल पूछा गया और उन्होंने क्या जवाब दिया। उनसे पहला सवाल पूछा गया कि डब्ल्यू एफ आई के अध्यक्ष brijbhushan sharan singh पर सात महिला पहलवानों ने यौन शोषण का आरोप लगाया है, इस आंदोलन में आप किसकी तरफ हैं? इसके जवाब में sonika kaliraman कहती हैं कि मेरा आंदोलन करने वालों से कहना है कि रेसलिंग जैसे खेल का नाक मत कटवाइए। एक लड़की अगर एथलीट है तो सौ मीटर का स्प्रिंट मार सकती है, वो एक आदमी को मैट में भी टूट सकती है। मैं नहीं मानती कि वो किसी आदमी से मोलेस्ट हो सकती है। वो लड़की मर जाएगी, पिट जाएगी, लेकिन मोलेस्ट नहीं होगी। वो सेल्फ डिफेंस कर सकती है। एक एक्टिव स्पोर्ट्स गर्ल को यूं कोई भी टच नहीं कर सकता। कोई ना कोई रीज़न ज़रूर होगा। मैं किसी विशेष के बारे में नहीं कह रही हूँ, लेकिन मैं खुद रेसलर हूँ। रेसलिंग बहुत ताकत वाला खेल है। एक रेसलर का यौन शोषण नहीं हो सकता, कहीं ना कहीं उनका कंसेंट रहा होगा। दूसरा सवाल उनसे पूछा गया कि आपको क्या लगता है महिला पहलवान का तरीका गलत है? उस पे जवाब देती हैं कि अगर ऐसा हुआ है तो सामने आना चाहिए, आप शेरनियां हैं। अगर आप ही डर कर बैठ जाएंगी तो फिर आम लड़कियों का क्या होगा? उन लड़कियों का और उनके पेरेंट्स के सामने आना चाहिए। निर्भया के मामले में उसकी मां अड़कर खड़ी हो गई थी और वो आज भी वैसे ही खड़ी हैं।
इसके बाद उनसे पूछा गया कि रेसलर के विरोध प्रदर्शन से आपको दिक्कत है? इस पर कहती हैं कि देखिए, धरना करने या झंडा उठाने से कुछ नहीं होगा, आपको प्रॉपर चैनल से शिकायत करनी चाहिए। कोच होता है, फिर सीनियर कोच होता है, फेडरेशन के अधिकार होते हैं, ओलंपिक एसोसिएशन होती है। उन्होंने नहीं सुनी तो कम से कम हर जगह थाने तो होते ही हैं, उस व्यक्ति को पकड़कर थाने ले जाना था। इससे केवल रेसलिंग का नुकसान न हो रहा है। आप कह रहे हैं फेडरेशन का काम खत्म कर दो, तो फिर फेडरेशन का काम कौन करेगा? कैंप इतने महंगे होते हैं कि उन्हें कोई पेरेंट करा नहीं पाएगा। स्टेट, नेशनल, इंटरनेशनल तक जाने का रास्ता कैसे बनेगा? फिर उनसे पूछा गया कि इससे तो रेसलिंग फेडरेशन सुधरनी चाहिए, आपके हिसाब से नुकसान क्या हुआ? इस पर कहती हैं रेसलर का पूरा एक साल बर्बाद हो गया, कितने सारे टूर्नामेंट कैंसिल हो गए, अब गर्मी शुरू हो गई, गर्मी में खेल होता नहीं है, कम से कम एक साल पीछे चले गए हैं। अगर इनका सजेशन है कि फेडरेशन भंग हो तो किसी को आगे आना चाहिए। फोगाट फैमिली या फिर पुनिया कहें कि वे लोग एक फॉर्म बनाएंगे, अगर कुछ हुआ तो ऐसे धरने से तो नहीं सुलझाया जा सकता। सारे अचीवमेंट के बाद इन्हें यह सब अचानक याद आया। इनका तो सब कुछ हो चुका है, नए बच्चों का नुकसान है। मैं नहीं मानती कि इन पहलवानों के साथ कोई कुछ करके चला जाए। इसके पीछे पॉलिटिक्स तो है ही, और खेल को पॉलिटिक्स से दूर ही रखा जाए तो अच्छा होगा।